आज की क्लास जो होने वाली है ना, वो होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त धमाकेदार प्रैक्टिस वाली क्लास। किस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे भाई? तो प्रैक्टिस हम लोग करने वाले हैं वर्ड्स की, क्योंकि मैं हमेशा आपको बताती हूँ वर्ड्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं आपकी अंग्रेजी बोलने के जर्नी में। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। रोज बोले जाने वाले इंग्लिश वर्ड्स। जब आपको कहना हो किसी वाक्य में आप कह रहे हो इसके अलावा, कहेंगे अपार्ट फ्रॉम। अपार्ट फ्रॉम, इसके अलावा कहेंगे अपार्ट फ्रॉम। कुछ भी कहेंगे एनीथिंग। कुछ भी कहेंगे एनीथिंग। सब कुछ कहेंगे एवरीथिंग। सब कुछ कहेंगे एवरीथिंग। कोई भी कहते हैं ना, कह रहे कोई भी हो, हमको क्या है, है ना, तो कोई भी एनीबडी, कोई भी एनीबडी, कोई, इसका मतलब होता है एनी, ठीक है। तो कोई भी कैसे बनता है? एनी और बडी से मिलकर के बनता है एनीबडी, ठीक है। कुछ कुछ समथिंग, कुछ कुछ something. Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज की क्लास में हम लोग पढ़ रहे हैं word meaning, जो कि बहुत ज़रूरी है आपकी अंग्रेजी बोलने के लिए, क्योंकि शब्दों से मिलकर के बनता है वाक्य और वाक्य होता है ज़रूरी जब आप बोलना चाहें अंग्रेजी। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। उसके पहले बता दूं, Be Banker English की ऐप लॉन्च हो चुकी है। अगर आपने अभी तक इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से नहीं डाउनलोड किया है तो डाउनलोड करके अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश की जो हमारी बैच है वो कराई जा रही है। 2499 वाली बैच मात्र 299 में कराई जा रही है। तो डेफिनेटली आप इस बैच को ज्वाइन कर लें। 2 महीने की कोर्स है, 6 महीने की वैलिडिटी के साथ आता है ये, तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत होने की संभावना जो है नहीं है। तो चलिए इसको ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा अपनी फ़ोन पर। इसके अलावा कोई दिक्कत आती है अगर, तो इस नंबर पर आप कभी भी जो है फील फ्री करें सुबह 10 से शाम के 6 तक व्हाट्सएप मैसेज करने के लिए कि भाई हमें ये दिक्कत आ रही है। फ्री क्लास या ई बुक से संबंधित जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी ई बुक्स लेने के लिए इस वेबसाइट पर जा सकते हैं और कोई भी ई बुक्स जो है इनमें से आप अपने लिए ले सकते हैं। चलिए क्लास को आगे बढ़ाएं। के सामने कहते हैं ना, के सामने, इन फ्रंट ऑफ, के सामने यानी कि इन फ्रंट ऑफ। पीछे इस्तेमाल करते हैं शब्द बिहाइंड का। किसका इस्तेमाल करते हैं? बिहाइंड का। पीछे यानी कि बिहाइंड का इस्तेमाल करते हैं। कौन, जब कहना हो कौन, तो आप इस्तेमाल करते हैं हु का। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, WHO who जो है इस्तेमाल करने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि हु ऐसे वाक्यों में इस्तेमाल होता है जिसमें किसी व्यक्ति की बात हो रही होती है, लिविंग की अगर बात हो रही होती है, लिविंग थिंग्स की बात हो रही होती है, तो आप अपने वाक्य में मतलब जिसके बारे में पूछ रहे हैं वो जीवंत है, लिविंग है, तो आप हु का इस्तेमाल करेंगे। और वहीं पर अगर नॉन लिविंग है और वाक्य में मतलब तो अगेन सेम होगा ना, कौन सा, कौन है ना, तो विच का इस्तेमाल करेंगे। बात को समझ रहे हैं? दोबारा समझाती हूँ, समझिए। अगर आप कोई वाक्य बोल रहे हैं जिसमें है शब्द कौन और जो वाक्य है वो किसी लिविंग के लिए बोला जा रहा है, जीवंत व्यक्ति या मतलब किसी भी ऐसी कोई चीज़ जो जीवंत है उसके लिए बोला जा रहा है, तो हु का इस्तेमाल होगा। और नॉन लिविंग थिंग है, अगर जीवंत नहीं है तो विच का इस्तेमाल होगा। क्लियर? अगला है जबकि, जिसका मतलब होता है वाइल। क्या मतलब होता है? वाइल, जबकि यानी कि वाइल। दूसरा, दूसरा यानी कि अदर, दूसरा यानी अदर। अदरवाइज क्या कहते हैं? नहीं तो, यानी कि अदरवाइज, नहीं तो यानी अदरवाइज। बढ़ते हैं आगे। कोई बात नहीं, कहते हैं ना कोई बात नहीं, एनीवे, क्या इस्तेमाल करेंगे? एनीवे, कोई बात नहीं यानी कि एनीवे, कभी भी इस्तेमाल करेंगे एनी टाइम, कभी भी इस्तेमाल करेंगे एनी टाइम। के द्वारा, के द्वारा, थ्रू, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? थ्रू। किसका या किसकी, हुज शब्द का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? किसका या किसकी इस्तेमाल करेंगे शब्द हुज का। परे ये के या के बाहर, मतलब जो चीज आपके इससे परे हो, मतलब जिस चीज पे आपका बस ना हो, कहते हैं ना कि ये मेरी क्षमता से परे है, उसके लिए अंग्रेजी में वर्ड यूज होता है बियॉन्ड। क्या यूज होता है? यूज होता है शब्द बियॉन्ड का यूज होता है। के कारण या के वजह से, है ना, दोनों में से कुछ भी इस्तेमाल कर रहे हो तो इस्तेमाल करेंगे ड्यू टू। किसका इस्तेमाल करेंगे? ड्यू टू, के कारण या के वजह से, ड्यू टू। योग्य या सक्षम इस्तेमाल करेंगे एबल। जैसे कहते हैं ना कि I am able to walk, मतलब मैं चल पा रहा हूँ, मैं चलने के योग्य हूँ, काबिल हूँ, मतलब वाक्य में अलग तरीके से यूज होता है, बट एक्चुअल इसका मतलब जो है वो ये होता है एबल। मतलब एक एसेंस को समझना जरूरी होता है, एसेंस को आप वर्ड की समझ जाएंगे तो वाक्य बनाने में कभी दिक्कत नहीं आएगा आपको, है ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं। आंतरिक या अंदरूनी इस्तेमाल करेंगे इंटरनल का। किस वर्ड का यूज करेंगे? यूज करेंगे शब्द इंटरनल का। बाहरी या बाहर का इस्तेमाल करेंगे एक्सटर्नल का। किसका यूज करेंगे? एक्सटर्नल शब्द का यूज करेंगे। संपत्ति यानी कि एसेट। संपत्ति का मतलब क्या होता है? संपत्ति का मतलब होता है एसेट। दायित्व, दायित्व को अंग्रेजी में लायबिलिटी कहते हैं, ठीक है, दायित्व को लायबिलिटी कहते हैं। तो उत्तरदायी जो होता है, जो दायित्व लेता है वो कौन होता है? वो उत्तरदायी होता है, करेक्ट। दायित्व जो लेता है वो उत्तरदायी होता है, तो उसको कहेंगे लायबल। जो दायित्व ले रहा है वो होगा लायबल। हकदार यानी कि एंटाइटल, हकदार यानी एंटाइटल। मे बी यानी कि शायद, मे बी यानी कि शायद। सहित या शामिल करना, सहित या शामिल करना इस्तेमाल करेंगे इंक्लूडिंग। किसका यूज करेंगे? इंक्लूडिंग। और वहीं जब कहना हो के बिना, के सिवा या छोड़कर, मतलब इसको छोड़कर, कहेंगे एक्सक्लूडिंग। क्या कहेंगे? एक्सक्लूडिंग। हालांकि, ये वाक्य जो यूज करते हैं हालांकि, इसके लिए ना दो शब्द है हमारे पास, ऑल्दो और दो, दो शब्द है हमारे पास। क्या है? ऑल्दो या दो। हालांकि यानी कि ऑल्दो या दो। भले ही, इवन दो, किसका यूज करेंगे? भले ही इस्तेमाल करेंगे इवन दो का। के साथ इस्तेमाल करेंगे अलोंग विथ। किसका यूज करेंगे? अलोंग विथ का। किसी स्थान में या कहीं इस्तेमाल करेंगे समवेयर। क्या यूज करेंगे? समवेयर। किसी स्थान में या कहीं समवेयर शब्द का इस्तेमाल करेंगे। बहुत सारा, अ लॉट ऑफ, जो चीज अबंडेंस में हो, मतलब बहुत सारी हो, बहुत सारा यानी कि अ लॉट ऑफ। के बावजूद, इन स्पाइट ऑफ। के बावजूद, इन स्पाइट ऑफ। क्योंकि, because, जब रीजन देते हैं, राइट, क्योंकि यानी कि because. सिर्फ इसलिए कि, सिर्फ इसलिए कि, जस्ट because of. क्या यूज कर रहे हैं? जस्ट because of, सिर्फ इसलिए कि इस्तेमाल कर रहे हैं जस्ट because of. जैसे ही इस्तेमाल कर रहे हैं एज सून एज, जैसे ही इस्तेमाल कर रहे हैं एज सून एज। जहां तक, क्या इस्तेमाल करें? जहां तक, एज फार एज। क्या यूज कर रहे हैं? एज फार एज। मानो की या मानो इस्तेमाल कर रहे हैं एज if.
क्या यूज कर रहे हैं? As if. बढ़ते हैं आगे। अभी तक, एज ऑफ now, अभी तक, एज ऑफ now. अक्सर या प्राय, क्या यूज कर रहे हैं? अक्सर या प्राय। ऑफन, क्या यूज कर रहे हैं? ऑफन। इस प्रकार से यानी कि सिमिलरली। मुख्य रूप से मोस्टली, जो ज्यादा होती है, ठीक है, मुख्य रूप से यानी कि मोस्टली। ताकि इस्तेमाल करेंगे सो that, ताकि यानी कि सो that. इसलिए या जोर देने के लिए, कोई वाक्य है जिसमें आप थोड़ा सा जोर डालना चाहते हैं, है ना, तो सो का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? सो का। कि अगर वाक्य में आपको पॉज लेना है, क्या करना है? पॉज लेना है, वाक्य में पॉज लेना है तो इस्तेमाल करेंगे कि, मतलब जैसे कि आप रुकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए रुकते हैं, लेकिन रुकते हैं, राइट, तो कि का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा यानी कि सच, दिखाए या बताए गए अनुसार, एज फॉलो एज या एज फॉलो, एज फॉलोज, ठीक है, दिखाए या बताए गए अनुसार एज फॉलोज का यूज करेंगे। फिर से यानी कि अगेन, कम से कम यानी कि एट लीस्ट, वहां यानी कि देर, और ये जगह लोकेट करने के लिए यूज होता है, ठीक है। जितना, एज मच एज, क्या यूज कर रहे हैं? As much as. Up to यानी कि तक, किसका यूज कर रहे हैं? तक। अप टू यानी कि तक का यूज कर रहे हैं, राइट। तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखा क्या? हमने सीखा ऐसे शब्दों को जो मोस्टली आपको वाक्य बनाने में बहुत हेल्प करेंगे, क्योंकि इन शब्दों का की अंग्रेजी अगर आपको नहीं आएगी तो फिर समस्या है, मतलब फिर आप ना लॉन्ग रन में वाक्य बनाने में आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक है। तो आप क्या करें, इन शब्दों को ज़रूर से याद कर लें, इन शब्दों की प्रैक्टिस करें तो आपको बहुत काम आएंगे ये वर्ड्स, राइट। अब बताती हूँ कि कैसे करना है आपको ऐप पर रजिस्टर। सबसे पहले ऐप को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेंगे, फिर आपको जैसे ही आप ऐप ओपन करोगे आपको उसमें दो ऑप्शन दिखेगा, एक दिखेगा लॉगिन, दूसरा दिखेगा रजिस्टर now. Register now पर क्लिक करना है, अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालना है और एक पासवर्ड सेट करना है 6 डिजिट का, 1 2 3 4 5 6, बहुत ईजी सा पासवर्ड सेट करिएगा जो आपको याद रहे, राइट। इसके बाद आप कोर्सेज पे क्लिक करेंगे, फिर आप रिकॉर्डेड क्लास पे क्लिक करेंगे, फिर व्यू now पर क्लिक करेंगे, फिर क्लासेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप पहुंच जाएंगे इस वाले पेज पर जहां पर आपको पी क्लास 1 से लेकर के पी क्लास 60 तक एक लिस्ट मिल जाएगी पूरी, ठीक है। ये जो लिस्ट है इस लिस्ट में आपको हर क्लास अनलॉक now दिखेगी, ठीक है। आपको क्लास 1 के अनलॉक now पर क्लिक करना है, फिर आप इस वाले पेज पर पहुंच जाओगे जहां पर कूपन को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे 2499 जो है वो घट करके 299 हो जाएगा। इसके बाद आप सब्सक्राइब पर क्लिक कीजिएगा, फिर आप इस वाले पेज पर पहुंच जाएंगे जहां पर 299 लिखा दिखेगा आपको। फिर आप अपने गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम किसी का भी यूज़ करके MobiKwik, free charge, net banking, internet banking, credit card, debit card किसी का भी यूज़ करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और जैसे ही आपका पेमेंट हो गया सक्सेसफुल, आपका एडमिशन हो गया। हर क्लास जो अनलॉक now थी अब स्टार्ट now हो चुकी है। और PDF को देखने के लिए व्यू now पर क्लिक करके PDF को देख सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे सुबह 10 से शाम के 6 तक। फ्री क्लास या ई बुक से संबंधित जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे सुबह 10 से शाम के 6 तक। इसके अलावा ई बुक्स लेने के लिए इस वाली वेबसाइट पर जाएंगे, जो उनसे भी ई बुक आपको चाहिए, ग्रामर की, टेंसेस की, vocabulary की, मिनी स्पोकन, बेसिक प्लस, ये सारी ई बुक्स आप वहाँ से ले सकते हैं। डाउनलोड आप वहाँ से सीधे सीधे कर सकते हैं अपने मोबाइल पर। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम का चैनल इस लिंक के जरिए, नहीं तो इस नंबर के जरिए ज्वाइन करिएगा, जहां पर आपको 17-18 हज़ार सब्सक्राइबर्स दिखेंगे, बी बैंकर इंग्लिश क्लासेस करके नाम दिखेगा, उसी को आपने ज्वाइन करना है। आप दूसरे किसी रैंडम मेरे नाम वगैरह से कोई चैनल नहीं है तो आप उनको मत ज्वाइन करिएगा, क्योंकि ये फिर वहाँ पर फंसने वाली बात हो जाती है, पता नहीं वो लोग कौन है नहीं है। तो आप मेक श्योर करें कि आप ऑफिशियल चैनल के साथ ही जुड़ें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप देख रहे हैं Be Banker spoken English class, subscribe कर लें इसको, और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then, thank you so much for watching. Stay tuned to.